नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल GYAN VISHESH में आप सबका स्वागत है। आज हम आपको एक फिर से नई और महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। ये जो ज़मीन पर फैला हुआ घास का सत्ता आप देख रहे हैं, ये कोई आम वनस्पति नहीं है। इस जगत में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो काम की न हो। कुदरत के अनमोल खजाने में ऐसी विशिष्ट प्रकार के गुणों वाली जड़ी बूटियाँ मौजूद है जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं होती। ये जड़ी बूटियाँ मनुष्य जीवन के कई प्रकार के बीमारियों को दूर करती है। ये जड़ी बूटियाँ हमारे आसपास में भी हो सकती है, हमारे घर के आंगन में भी हो सकती है और हमारे खेत में खरपतवार के रूप में भी हो सकती है, लेकिन पहचान न होने के कारण हम इसे नहीं जान सकते। दोस्तों, ऐसी ही एक चमत्कारिक गुणों वाली जड़ी बूटी है चांगेरी। ये घास कोई आम घास नहीं है, ये खट्टी मीठी घास है। इसे तीन तीन पत्र जोड़े में लगते हैं और इसके पत्तों की सब्जी बनाकर लोग बड़े चाव से खाते हैं। इसके पत्तों का स्वाद खट्टा मीठा होने से लोग इसे खट्टी मीठी घास भी कहते हैं। ये घास बहुत खूब मिलती है और बरसात के बाद ये सभी जगह पर बड़ी आसानी से उग जाती है। जो आप ज़मीन पर फैली हुई ये घास देख रहे हैं, ये खट्टी मीठी घास है जिसे चांगेरी से जानते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि इस घास रूपी जड़ी बूटी को आपने अवश्य ही पहचान लिया होगा। दोस्तों, ये घास नशा छुड़ाने की सबसे बड़ी अव्वल नंबर की एक औषधि है। नशा चाहे शराब का हो, भांग का हो या गांजे का, किसी भी प्रकार का नशा हो, इस चांगेरी के प्रयोग से नशे की लत छूट जाती है। नशा करने वाले व्यक्ति नशे की लत से, आदत से पूरी तरह बर्बाद हो जाता है। साथ ही ये अपने परिवार को भी बर्बाद कर देता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम इस तीन पत्तियां घास यानी चांगेरी के प्रयोग से नशा छुड़ाने की विधि आपको बताएंगे। इससे पहले जान लेते हैं इस तीन पत्तियां घास के आयुर्वेदिक गुण और फायदे के बारे में। तो आज हम इस खट्टी मीठी घास के बारे में ही बात करेंगे। दोस्तों, ये घास जमीन पर फैलता है एक छत्ते के रूप में और बहुत फैलाव होता है। इस पर तीन तीन पत्र लगते हैं और पीले रंग के पुष्प होते हैं। इसकी एक दूसरी प्रजाति भी पाई जाती है जिस पर गुलाबी रंग के सुंदर पुष्प लगते हैं। इस घास का नाम है चांगेरी। कोई इसे तीन पत्तियां घास तो कोई इसे खट्टी मीठी घास से भी जानते हैं। अगर आपको इस प्रकार की जानकारी अच्छी लगती है तो अभी लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस प्रकार की जानकारी अक्सर हमारे चैनल पर आती रहती है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं चांगेरी के बारे में विस्तार से।
ये चांगेरी का घास कई प्रकार के औषधीय गुणों से भरपूर होता है। अगर आपके आसपास में या आपके खेतों में ये घास पाया जाता है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि इसकी जानकारी आपको एक ना एक दिन ज़रूर काम आएगी। दोस्तों, सिर दर्द एक ऐसी समस्या है जो कभी ना कभी किसी को होता ही है। अगर किसी को सिर में दर्द होता है तो इसके पत्तों को पीसकर इसका लेप बनाकर माथे पर लगाए, कुछ ही समय में जल्दी से आराम हो जाता है। अगर किसी को आधे सिर में दर्द हो रहा हो, जिसे आधा सीसी कहते हैं, तो इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए तो इस खट्टी मीठी घास के ताज़े पत्तों को निचोड़कर इसका कुछ रस निकाले और जिस तरफ आधे सिर में दर्द हो रहा हो उधर की नाक में डाले। आधे सिर का दर्द तत्काल हमेशा के लिए ठीक हो जाता है। इसके अतिरिक्त अगर किसी को खांसी, बलगम या कफ की समस्या होती है तो इसके ताज़े पत्तों का रस निकालें और इसमें थोड़ा पानी मिलाकर दो दो बूंदे नाक में टपकाने से भी ये समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों, इस चांगेरी के पत्तों का स्वाद बहुत ही खट्टा मीठा और लाजवाब होता है। इसके पत्तों की अगर आप सब्जी या चटनी बनाते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। अगर घर में छोटे बच्चे हैं और पाचन शक्ति कमज़ोर हो, इन्हें भूख न लगती हो, तो ऐसे में तो इस चांगेरी के पत्तों के साथ अदरक और पुदीना मिलाकर चटनी बनाकर खिलाइए। ये चटनी बहुत टेस्टी बनेगी और बच्चों की पाचन शक्ति मजबूत बनेगी। इसके अलावा इसके पत्तों की सब्जी बनाकर कुछ दिनों तक लगातार खाने से आंतों में जो इन्फेक्शन होता है ये भी ठीक हो जाता है। इससे कमज़ोर पाचन शक्ति भी मजबूत बनती है। अगर सब्जी बनाकर न खाए तो इसके ताज़े पत्तों का रस निकालकर 10 से 15 एमएल की मात्रा में खाली पेट सेवन करें। इसके ताज़े पत्तों का रस निकालकर मिश्री मिलाकर कुछ दिनों तक लगातार सेवन करने से महिलाओं में होने वाली अधिक ब्लीडिंग की समस्या दूर होती है। इसके अतिरिक्त सफ़ेद पानी की समस्या में भी आराम होता है। जिन लोगों को अर्श और Bavasir की समस्या है, Bavasir में खून आ रहा हो, तो ऐसे में इसके ताज़े पत्तों की सब्जी का कुछ दिनों तक लगातार सेवन करें, जल्दी से आराम मिल जाएगा। अगर किसी को ये बूटी ताज़ी न मिल रही हो तो ये जहाँ मिले वहाँ से लाकर सुखाकर चूर्ण बनाकर रखें और इस चूर्ण को तीन से चार ग्राम की मात्रा में रोजाना पानी के साथ सेवन करें या इसको 10 ग्राम की मात्रा में लेकर काढ़ा बनाकर 15 से 20 मिली की मात्रा में पिए। यही नहीं दोस्तों, ये चांगेरी बूटी का घास दांतों के लिए भी अधिक फायदेमंद साबित होता है। इसके लिए आप चांगेरी के पत्तों को सुखाकर चूर्ण बनाकर रखें। इस चूर्ण के साथ हल्दी, फिटकरी, सेंधा नमक, लौंग इन सबको मिलाकर चूर्ण बनाकर रोजाना दांतों में मंजन करें। इससे हिलते हुए दांत भी मजबूत बन जाते हैं और मसूड़े स्वस्थ रहते हैं। इसके साथ ही अगर किसी के दांतों में दर्द हो रहा हो, दांत हिल रहे हो, तो इसके ताज़े पत्तों का रस निकालकर साथ में फिटकरी मिलाकर कुल्ला करें। इससे जल्दी ही फायदा महसूस होगा। ये Tipattiya घास चेहरे की सुंदरता को भी बढ़ाती है।
इसके लिए इस Changeri के पत्तों का ताज़ा रस निकालें और साथ में सफ़ेद चंदन मिलाएं और इसका एक लेप तैयार करें। इस लेप को चेहरे पर लगाकर लगभग आधा घंटे के बाद चेहरे को साफ पानी से धो ले। ये प्रयोग रोजाना करने से चेहरे की सुंदरता बढ़ती है, गोरापन बढ़ता है और चेहरे की झुर्रियाँ खत्म होती है। दोस्तों, नशा एक ऐसी आदत है जो जिनको हो जाती है इन्हें छुड़ाना बहुत कठिन होता है, लेकिन ये Changeri जड़ी बूटी नशा छुड़ाने में भी फायदेमंद होती है। इसके लिए Changeri के ताजे पत्तों का रस निकाल कर लगभग आधा गिलास की मात्रा में नशा करने वाले व्यक्ति को रोजाना पिलाए। इसको पीने से किसी भी प्रकार का नशा क्यों न हो, चाहे भांग हो, धतूरा हो या शराब का, कुछ दिन लगातार Changeri का रस पीते रहने से नशे के प्रति नफरत हो जाएगी और धीरे-धीरे नशे की आदत छूट जाएगी। तो दोस्तों, ये थी खट्टी मीठी घास की छोटी सी मगर महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ।